नमस्कार, आप देख रहे हैं Cityweb न्यूज और मैं हूं आपके साथ प्रीति चंद्रा। शुरुआत करेंगे देश और स्थानीय जनपद सहारनपुर की कोरोना अपडेट से, लेकिन उससे पहले आप सभी दर्शकों से मेरी अपील है, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब जरूर करें। देश में कोरोना वायरस की दूसरी लहर अभी भी जारी है। चौवन दिन बाद बीते 24 घंटे में देश में सबसे कम केस एक लाख सत्ताईस हजार पाँच सौ दस सामने आए, जिसके बाद अब कुल संक्रमितों का आंकड़ा बढ़कर दो करोड़ इक्यासी लाख पिछहत्तर हजार चौवालीस हो गया है। वहीं आपको बता दें, नमूने के संक्रमित आने की दैनिक दर भी कम होकर छह दशमलव बासठ प्रतिशत हो गई है। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय की ओर से जारी ताजा आंकड़ों के मुताबिक बीते 24 घंटे में मौत के अगर हम आंकड़ों की बात करें तो बीते 24 घंटे में सत्ताईस सौ पिचानवे यानी दो हजार सात सौ पिचानवे मरीजों की कोरोना के चलते मौत हो गई, जिसके बाद देश में कुल मृतकों की संख्या बढ़कर तीन लाख इकतीस हजार आठ सौ पिचानवे हो गई है। अब बात करें जनपद सहारनपुर की, तो सहारनपुर में अब धीरे-धीरे कोरोना की रफ्तार धीमी होती नजर आ रही है। जनपद सहारनपुर में स्वास्थ्य विभाग से मिली जानकारी के मुताबिक आज 48 लोगों में ही कोरोना संक्रमण की पुष्टि हुई, जिसके बाद सहारनपुर में अब कुल संक्रमितों की संख्या बढ़कर बत्तीस हजार पाँच सौ तेरह हो गई है। वहीं राहत की बात यह रही कि आज एक सौ उनसठ मरीजों की रिपोर्ट निगेटिव आई, जिसके चलते उन्हें अस्पताल से डिस्चार्ज किया गया। अब सहारनपुर में एक्टिव केस की संख्या एक हजार एक सौ छियानवे है, जिनका इलाज अभी भी जारी है। मौत के आंकड़ों की बात करें तो आज सबसे ज्यादा राहत देने वाली खबर यही है कि सहारनपुर में जब हमने अलग-अलग शमशान घाटों से मौत के आंकड़ों की जानकारी लेनी चाहिए तो हमें यही राहत की खबर मिली कि आज सहारनपुर में कोरोना से एक भी मौत नहीं हुई। वहीं बीते दिन भी मौत के आंकड़े कम थे, सिर्फ कोरोना से मौत के आंकड़ों की संख्या एक ही थी, जो कि राहत भरी खबर थी और आज भी राहत भरी खबर मिली है, कोरोना से एक भी मौत नहीं हुई है। लेकिन अभी भी कोरोना खत्म नहीं हुआ है। कोरोना की जो रफ्तार है लगातार धीमी हो रही है और लगातार बढ़ भी रही है, जो सिलसिला है वो जारी है, इसीलिए हमें अभी भी सावधानी बरतनी है, कोरोना से बचना है। सार्वजनिक स्थानों पर दो गज की दूरी के पालन के साथ-साथ मास्क का प्रयोग करना है। अभी के लिए इतना ही, एक बार फिर हाजिर होंगे लेटेस्ट अपडेट के साथ। ये अपडेट आपको कैसा लगा, अपने विचार हमारे कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा और हर अपडेट पाने के लिए यूं ही देखते रहिए Cityweb. तब तक के लिए धन्यवाद।